छाय नहीं बाते हैं? लाटिटूड क्या होता है इसके बारें यहां पर भहला है बताई गयी है, तो पहले इसको देख लेते हैं लाटिटूड यहां पर वो क्या बोल रहा है लाटिटूड यह बारे कैं आपको NCRT तकी सहीमित रखेंगे ना अभी वरना बताने के लिए तो मेरे बस से हैं पर बहुत सारी चीज़ें पर NCRT तक सहीमित रखेंगे आप यहां पर एक चीज़ देखो कि एक तो इसने बोले कि all parallel lines एक equator आपने एक standard line अर्थ के बीच में ऐसे ड्रॉ कर दिया इसको में एक सीधा सा diagraam होता तो मैं ऐसे बना देथा कि यह equator है ऐसे गोल से मैं और अर्थ बना दिया अब क्या होता है कि हम यह equator से नौर्थ पोल तक ऐसे globe में बहुत सारे circles खेत सकते हैं आसे यह equator से North और यह equator से नीचे South पोल तक Flash तो एसे circles हम लोग बनाते है इक्वेटर से पोल तक, एक मैंने ऐसे लाइन कीचा, फिर ऐसे कीचा, ऐसे कीचा, नीचे भी ऐसे, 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 ऐसे कीचुगा, तो south हो गया या north हो गया तो इनको हम लोग बोल देंगे, parallels of latitudes, आँ सार हमने parallels क्यों बोला इनको, समझते हैं, आपने यह 0 degree बनाया, थोड़ी उपर आप 1 degree बनाओ, और ऐसे line खीचो, और पूरे globe पे ऐसे line चलाओ, तो आप देखोगे कि 1 degree और 0 degree के बीच में, पूरे globe पे जो distance है, दोनों के दोनों लाइनों में distance सेम है, दो लाइनों के बीच में, अगर distance सेम होगा, तो उसको क्या बोलेंगे, parallel line बोलते हैं, यही ची तो आप जितनी भी lines खीचोगे, सभी lines के बीच में distance सेम होता है, इसलिए, जो यह हमारी latitudes होती है, equator से north pole तक, जितनी भी में ऐसे lines खीचता हूं, जिनको latitude बोलते हैं, इनको parallels भी बोलते हैं, आप समझ वागे है, parallels क्यों बोलते हैं, पहली चीज तो यह याद रखना है, then latitudes are measured in degree, अभी देखो मैंने इसका नाम क्या रखा, एक डिगरी बोला इसको मैंने, या दो डिगरी बोला, तो मैंने इसका technically name क्या रख दिया, एक डिगरी, दो डिगरी, अला कि कुछ-कुछ ऐसी latitudes हम लोग पढ़ेंगे, जिनको हम specific name देदेंगे, जैसे Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, 40 degree parallel, 44 degree parallel, 23 degree parallel, ऐसे मतब हम नाम दे देते हैं, तो जब मैं parallel शब्द यूज करूँ, तो समझ लेना कि horizontal line वाली बात कर रहा हूं, यानि latitude की बात कर रहा हूं, तो यह degree में measure होता है, यह अभी आपको याद रखना है, अब degree में क्यू measure होता है, since the distance from equator to either of the poles is one-fourth of a circle round the earth, यह क्या ब पूरा globe का अगर में यह चक्कर लगाता है, तो यह उसका one-fourth हो जाता है, ऐसी equator से नीचे south account, तो यह वाला हिस्से भी one-fourth हो गया, one-fourth plus one-fourth, two by two, one by half, तो इधर वाला हिस्सा north pole से south pole half हो गया, और तीछी की तरफ वाला हिस्सा half, तो half plus half, पूरा एक हो गया, तो ऐसे चकर माना जाएगा, मैंने south से start करा, ऐसे गया, equator मिला मुझे, फिर इदर गया, फिर north मिला, फिर इस तरफ को आया, वापस equator मिला, फिर रीचा है, यह चकर हो गया, लेकिन सर, क्यूंकि मैं यहाँ पर कुछ study करने की convention निकालने की कोशिश कर रहा है, तो equator से सिरफ इधर का हि जब हम circle mathematical terminology में, spherical body का angle जब निकालते हैं, तो यह degree में होता है, यह meter kilometer में नहीं होता है, आप सबसे तो sphere इन चीजों को हम degrees में measure करते हैं, तो जब हम एक पूरे circle का चारों तरफ गूम जाते हैं, distance measure करते हैं, तो हम यह नहीं बोलेंगे kilometer, अब इसको angle में निकालते हैं, 360 degree, त अब मैंने इसका भी one-fourth कर दिया, तो फिर सिरफ equator से pole तक, मुझे यह angle मिलेंगे, यह total कितरे मिलेंगे, 90 degrees, इसलिए जब भी आप latitude का नामकरण करोगे हैं, तो equator से उपर 90 degree और equator से नीचे 90 degree रखना पड़ेगा, यह कह रहा है कि, इसलिए 90 degree north latitude marks the north pole, and 90 degree south latitude marks the south pole, दो ही चीज इसने बताई देखो अभी तक यहाँ पर, यह दो चीज बताई हैं, पहले यहाँ पर थोड़ा सा इक diagram बना करके समझते हैं, यह बोला उसने, यह जो equator होता है उसने बोला यहाँ से शुरू करते हैं angle नापना, तो यह तो खुद 0 degree होता है, अब आप इस in points, जितने भी यह points हैं, इन सारे points पर अगर angle निकालोगे equator से, मैं थोड़ा और advanced level पर समझा रहा हूँ, ऐसे यह, तो यह one degree है, यह one degree है, यह one degree, यह one degree, वon degree, one degree, तो फिर इन सारे points को मैं इकटा कर दूँगा, तो यह one degree मिल जाएगा, एसे करते करते, ऐसे करते करते, two degree, three degree, four degree, five degree, यह सब करते करते, last मैं north pole पर खतम होगा, जहाँ पर म 90 डिगरी, और उसके पीछे आपने क्या लगाना है, नौर्थ लगाना है, ठीक है, नौर्थ पोल पे क्या लगाना है, 90 लगाना है, ऐसे ही मैं इन सारे पॉयंटस को एक्वेटर के साध हemiसिफियर में लगा हूँ तो, एक डिगरी, दो डिगरी, 10 degree, 50 degree, 60 degree, 80 degree ऐसे करते, करते, करते last जो मेरा आएगा, वह आएगा 90 degree south, जो की मेरा south pole पर है सबको बात समझ मारी, कैसे naming हो रहा है यह 90-90 degree मैंने कैसे निकाला है यह 90 degree मैंने equator को base बना करके निकाला है, किसको base बनाया है मैंने, यहाँ पर equator, यह blue color का रंग दीजेगा equator, अब ध्यान देना equator से उपर, यहाँ तक का हिस्सा था आपका north hemisphere, और equator से नीचे यहाँ तक का हिस्सा है आपका south hemisphere, तो जितने भी आप degrees south में लगाओगे 2 degree, 3 degree, या 30 degree, या 50 degree या 70 degree, maximum 90 degree या 90, इन सब के पीछे इनको indicate करने के लिए आपको s, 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 s लगाना पड़ेगा, s का मतलब होता है south hemisphere, और ऐसे ही उपर अगर लगाँगा, मैं 2 हो गया, 3 हो गया, 10 हो गया, 30 हो गया, 60 हो गया, 80 हो गया degree, तो यहाँ पर मैं लगा नॉर्थ, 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 उस जाओगे न, तो इसलिए मुझे यह समझना जरूरी है कि मैं 3 degree south पहूँ, तो आप समझ जाओगे, अच्छा, यहाँ पर हूँ, मुझे यहाँ लेकर रहती, यहाँ जाना है आप से मिल लेकर, आप समझे न मेरी बात, यह चीज वो यहाँ तक बता रहा है, इसके आगे वो क south latitude, तो मेरे लिए 2 keyword यहाँ पर आगया है, कौन से 2 keyword आगया मेरे लिए, एक north latitude क्या होता है, और south latitudes क्या होता है, क्योंकि हम Indian geography पढ़ेंगे, वहाँ पर इसका utilization करेगा, समझे रहो, इंडिया का northern boundary कौन से latitude पर है, इंडिया का southern boundary कौन से latitude पर है, ठीक है, यहाँ तक की बात इ आगया है यह और इसने बोला है, the value of each latitude is therefore followed by either the word north or the word south.